जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Quality Education के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे। काफ़ी बच्चों की रिक्वेस्ट आई थी, काफ़ी बच्चों ने मैसेज किया था, टेक्सटिंग भी किया था कि सर कुछ इस तरह के वीडियोस लेकर आइए जो CURRENT AFFAIRS के अंदर कुछ एक या तीन या चार पांच ऐसे जो सटीक तरीके होते हैं, जो सटीक रिसोर्सेज है CURRENT AFFAIRS को पढ़ने के लिए, ऐसे कुछ चीज़ें बताएं। क्योंकि देखिए CURRENT AFFAIRS सुनने में जानने में इतना ज़्यादा बड़ा लगता है कि समझ में नहीं आता है कि शुरू कहाँ से करें, ख़त्म कहाँ से करें, कौन सा सीरीज शुरू करें, कब शुरू करना चाहिए, वो सभी तमाम बातें हैं। कौन से एग्जाम के लिए कितना CURRENT AFFAIRS जानना ज़रूरी है, कौन से एग्जाम के लिए कितना कम है। तो मैं आपको कुछ तरीके, कुछ बहुत ही अच्छे, बहुत ही संक्षिप्त में तीन या चार ऐसी चीज़ें बताऊंगा जो आपको CURRENT AFFAIRS के लिए पढ़नी है, उस तरीके से चलना है और उसके अलावा आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप ये तीन या चार रिसोर्सेज को पकड़ लेते हो, अगर आप ये तीन या चार सोर्सेज से CURRENT AFFAIRS अच्छे से रिलीजियसली रिलीजियसली पढ़ना शुरू कर देते हो, बहुत ही सीरियसली, बहुत ही प्रोफेशनली इसको पढ़ना शुरू कर देते हो, तो आपका CURRENT AFFAIRS की तैयारी उतनी ही होगी जो उस टॉपर्स की तैयारी होती है जो उस साल एग्जाम में टॉप कर सकता है। तो आपके CURRENT AFFAIRS की तैयारी इतनी सटीक होगी। शुरुआत करते हैं CURRENT AFFAIRS की तैयारी किस किस रिसोर्सेज से पढ़नी है। तो सबसे पहला तो है न्यूज़पेपर। सबसे पहला है न्यूज़पेपर। इसमें कोई डाउट नहीं कि न्यूज़पेपर पढ़ना बहुत बहुत ज़रूरी है और इसके कुछ मूल कारण है। जब आप CURRENT AFFAIRS की तैयारी करते हो तो आपके अंदर एक अलग ही लेवल का कॉन्फिडेंस होता है। जब आप CURRENT AFFAIRS की तैयारी करते हो, जब आप न्यूज़पेपर से अपनी CURRENT AFFAIRS की तैयारी करते हो, तो आपके अंदर एक अलग ही लेवल की मेच्योरिटी होती है, कॉन्फिडेंस होता है और आत्मविश्वास होता है। क्यों? क्योंकि अखबार से अगर आप कोई भी मैगजीन पढ़ोगे, कोई भी न्यूज़ चैनल देखोगे, सभी चीज़ें अखबार के अंदर अच्छे से कवर होती हैं और अखबार हर परिप्रेक्ष्य को, हर संदर्भ में, हर नजरिए को बहुत अच्छे से पेश करता है। तो अखबार को रिप्लेस नहीं करना है। आमतौर पर मैंने देखा है कि काफी बच्चे इस तरह से कहते हैं कि सर हमारे दिन का एक या दो, डेढ़ दो घंटा तो अखबार खा गया। ये जो टर्मिनोलॉजी है, ये जो शब्दावली है कि अखबार आपका दो तीन घंटा खा गया, ये बहुत ही गलत है, ये बहुत ही डिमीनिंग है। क्यों? क्योंकि आपने कभी भी अपने ज्योग्राफी के लिए, पॉलिटी के लिए या फिर इकोनॉमिक्स के लिए कभी भी ऐसा कहा है, सुना है कि इकोनॉमिक्स मेरा इतना समय खा गई है। अखबार कभी भी आपका समय खाता नहीं है। अखबार से हमको बहुत इंफॉर्मेशन मिलती है और अखबार तो बहुत ज़रूरी चीज़ है। आप इसको इस तरह से मत लीजिए कि सर हम इतना पढ़ेंगे तो बाकी समय क्या पढ़ेंगे। जब आप अखबार की तैयारी कर रहे हो मतलब आप अपने एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। अगर आपने अखबार को पढ़ना छोड़ दिया तो मान के चलिए आपकी 40 से 50% की जो तैयारी है वो पीछे चली गई है, वो पीछे रुक गई है। तो इसलिए अखबार को पढ़ना ज़रूरी है। अब कौन कौन से अखबार पढ़ने हैं, देखिए RAS एग्जाम्स के लिए और IAS एग्जाम्स के लिए अगर बहुत अच्छे स्तर का, और जाहिर सी बात है मैं आपसे बात करूंगा राष्ट्रीय स्तर पर, भारत के स्तर पर और एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो सबसे अच्छे CURRENT AFFAIRS होते हैं उसके लिए आपको पढ़ने हैं दो तरह के अखबार, द हिंदू इंडियन एक्सप्रेस। मेरा मतलब ये नहीं है कि आपको दोनों पढ़ने हैं, मेरा मतलब है कि दोनों में से कोई एक अखबार आपको पढ़ना है, दोनों में से कोई एक अखबार। इससे बड़ी गलती आपकी आपकी नहीं हो सकती अगर आपने दोनों एक साथ लेना शुरू कर दिया, क्योंकि संभव नहीं होगा। क्योंकि अगर आप किसी एग्जाम के लिए अखबार पढ़ रहे हो तो वो आपके दिन का कम से कम दो घंटा लेना चाहिए। अगर आप दो घंटे से ज्यादा दे रहे हो मतलब आपका समय बर्बाद हो रहा है, और अगर दो घंटे से कम दे रहे हो, डेढ़ घंटा एक घंटा दे रहे हो, तो शुरुआत में छह आठ महीनों में कम दे रहे हो तो मतलब आप ढंग से पढ़ नहीं रहे हो। हाँ, जाहिर सी बात है समय के साथ आपका वो जो अखबार है आपकी रिदम बढ़ जाएगी, आपकी उसको पढ़ने की स्पीड बढ़ जाएगी और चीज़ों को उसमें से कलेक्ट करने की स्पीड आपकी बढ़ जाएगी। तो समय के साथ वो दो में से डेढ़, डेढ़ में से एक घंटा लग जाएगा। आज जब मैं अपनी तैयारी करता हूँ, कुछ भी पढ़ता हूँ अखबार को, तो मुझे समय लगता है पैंतालीस से पचास मिनट लगता है, क्योंकि मेरे लिए सारी चीज़ें वापस से रिपीट हो रही है। कहने का तात्पर्य मात्र इतना है कि आपको द हिंदू में से इंडियन एक्सप्रेस में कोई एक अखबार पढ़ना है, उसको निकालना है और उसको पढ़ने का एक तरीका होता है। मैं अपने अगले लेक्चर के अंदर लेकर आऊंगा कि किस तरह से अखबार को पढ़ा जाता है। अभी इस लेक्चर में आपको ये नहीं बताऊंगा डिटेल के अंदर, मैं सिर्फ आपको सोर्सेज बताऊंगा, मैं सिर्फ आपको जरिए बताऊंगा CURRENT AFFAIRS की तैयारी कैसे करते हैं। जिसमें से पहला हो गया आपका न्यूज़पेपर। हाँ, हिंदी मीडियम के जो बच्चे हैं वो दैनिक जागरण का जरूर पढ़ सकते हैं। दैनिक जागरण एक बहुत अच्छा हिंदू हिंदी, हिंदी का सोर्स है, जो हिंदी का हमारे एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए बहुत अच्छा है। लेकिन फिर भी मेरा उनसे निवेदन रहेगा कि अगर वो कभी कभी द हिंदू या फिर इंडियन एक्सप्रेस के कोई भी आर्टिकल्स अगर वो पढ़ सके तो जरूर पढ़े, क्योंकि देखिए आप इसको सिचुएशन कह, कह लीजिए, कुछ भी कह लीजिए, लेकिन द हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस के अंदर ये जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं, जो भी ये बड़े बड़े एग्जाम होते हैं, आरएस के, आईएएस के एग्जाम होते हैं, इनके अंदर सबसे ज़्यादा अच्छी चीज़ें इन्हीं में दी जाती है। बहुत ही अच्छा कंटेंट आपको इनमें मिलेगा। तो जो हिंदी एस्पिरेंट्स है वो दैनिक जागरण उसको पढ़ सकते हैं, उसको डेली रूटीन में पढ़ सकते हैं। लेकिन कभी कभी हफ्ते में तीन या चार बार या दो बार कभी आपने द हिंदू या फिर इंडियन एक्सप्रेस का भी कोई भी अच्छा आर्टिकल पढ़ लिया, उन अखबार को खोल के एक बार देख लिया। तो पहला आपका सोर्स होगा न्यूज़पेपर, उसको बिल्कुल भी आपको अवॉइड नहीं करना है। कुछ लोग बोलेंगे सर अगर हम मंथली मैगजीन पढ़ते हैं, कुछ लोग बोलेंगे अगर सर मंथली मैगजीन पढ़ते हैं तो सर वो भी तो महीने के एंड में आते आते, महीना खत्म होते होते आपको सारी इंफॉर्मेशन दे देता है। नहीं, देखिए अगर आप न्यूज़पेपर से पढ़ेंगे तो वो आपका एक धारावाहिक के चले की तरह चलेगा, एक एपिसोड की तरह चलेगा, एक कहानी की तरह चलेगा। क्योंकि फॉर एग्जांपल अगर आज जैसे हालांकि अभी यूके के जो प्रधानमंत्री है वो भारत आए हैं, आज वो भारत आए हैं, कल उनकी कुछ बात होगी, परसों कुछ और करेंगे, तरसों कुछ और करेंगे, तो ये एक एपिसोड है। अब इसमें क्या होता है, कई बार न्यूज़ें बार बार आपको पढ़ने को सुनने को मिलेगी, तो आप न चाहकर भी उसमें आपका रिविजन चलता रहता है। तो न्यूज़पेपर की पहली खासियत यह है। दूसरी बात है, ये कहानी की तरह चलता है, आपको इसमें याद करने का जोर नहीं लगाना पड़ता है। मैगजीन के अंदर आपको रटना पड़ता है। मैं ये नहीं कह रहा हूं मैगजीन नहीं पढ़नी है, मैं उस पर भी आऊंगा, लेकिन अखबार इसलिए नहीं हटाया जा सकता है, अखबार को पढ़ना ही पढ़ना है, क्योंकि ये एक धारावाहिक की तरह चलेगा, एक कहानी की तरह चलेगा। और सबसे बड़ी बात है, आपके सबकॉन्शियसली आपके पीछे के दिमाग में, आपके जब आप नहीं सोच रहे फिर भी वो दिमाग में स्टोरी आपके सेट होती जाएगी, आपको वो चीज डेलिबरेटली याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि वो चीज आपके सबकॉन्शियस दिमाग के अंदर बिल्कुल फिक्स होती जा रही है, स्टोर होती जा रही है। ये उसी तरह की बात है। अब आपका दूसरा सोर्स होना चाहिए PIB, press information bureau. PIB press information bureau, ये सरकार का इंफॉर्मेशन देने का एक बहुत ही ऑथेंटिक, बहुत ही लाजवाब सा ब्यूरो है, जहां पर जहां से सभी न्यूजें आती है। सरकार क्या कर रही है, सरकार का अगला स्टेप क्या रहेगा, सरकार का इस पे क्या कहना है, ये सभी चीजें आपको मिलेगी प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो पे। प्लीज आपको अगर गूगल जाएंगे, गूगल पर जाएंगे तो वहां पे आपको प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो की पूरी से अच्छे से वेबसाइट मिल जाएगी। प्लीज इसको फॉलो कीजिए रोज का। तो अखबार करना है, उसके साथ साथ रोज आपको पीआईबी फॉलो करना है, क्योंकि आप कितनी भी मैगजीन देख लीजिए, कितने भी CURRENT AFFAIRS, किसी भी कोचिंग की मैगजीन उठा के देख लीजिए, सभी चीजें उसके अंदर आपको इकट्ठी मिल जाएगी और पीआईबी के थ्रू आपको पीआईबी से ही वो इंफॉर्मेशन निकालते हैं। तो पीआईबी पढ़ना बहुत जरूरी है। तो पहला हो गया आपका न्यूज़पेपर, तीसरा हो गया आपका पीआईबी, माफ कीजिएगा, दूसरा हो गया आपका पीआईबी, तीसरा आपका मैं बोलूंगा मंथली मैगजीन। अब मंथली मैगजीन बहुत अच्छी अच्छी अवेलेबल है मार्केट के अंदर। आप किसी भी कोचिंग में जाएंगे, वाजीराम हो गया, अब अब श्री राम हो गया, विजन हो गया, इनसाइट्स हो गया, दृष्टि हो गया, ये तमाम तरह के बहुत अच्छे अच्छे, सभी खराब कोई भी नहीं है, सभी के सभी कोचिंग्स बहुत अच्छी हैं। जब भी अपनी मंथली मैगजीन्स निकालती हैं तो आपको इनमें से कोई एक रेफर करनी है, दो नहीं, तीन नहीं, सिर्फ और सिर्फ एक। जैसा मैंने आपसे बोला कि कोई भी एक अच्छा सा अखबार आपको पकड़ना है, उसकी उसी हिसाब से उसी तर्ज पर आपको कोई भी एक अच्छी से मैगजीन पढ़नी है, पकड़नी है और उसको पढ़ना शुरू करना है। तो ये आपके तीन रिसोर्स हो गए, मंथली मैगजीन, पीआईबी और आपका न्यूज़पेपर। अब देख रहे हैं मैगजीन को कैसे पढ़ना है। मैगजीन जब भी आप लेते हो तो आप पढ़ना शुरू कीजिए धीरे धीरे, महीने के अंत में आती है। और उसका फायदा एक्चुअली ये है, जब आप पूरे महीने में अपना अखबार पढ़ते हो, पूरे महीने अपने पीआईबी बना है, उसमें नोट्स बनाए, सब कुछ करा है, महीने के आखिरी में जब आप मैगजीन पढ़ते हो तो आपका पूरा रिविजन हो जाता है, वो चीजें आपको बता देता है। मैगजीन्स की एक अच्छी खासियत ये होती है कि वो कोई भी इंफॉर्मेशन, कोई भी डाटा एक बहुत ही स्ट्रक्चर्ड फॉर्म में आपके सामने पेश करती है। जैसे अगर अखबार के अंदर कोई आईयूसीएन की रिपोर्ट आई है, कोई नेशनल पार्क्स की रिपोर्ट आई है, कोई लिस्ट आई है, तो अखबार के अंदर वो सभी चीजें स्ट्रक्चर तरीके से नहीं होती। आप उनमें से नोट्स बनाते हो, आपने आज ये पढ़ा, कल ये पढ़ा, कल वो पढ़ा, कल ये पढ़ा, ऐसा अलग अलग इंफॉर्मेशन रहती है। मैगजीन्स का फायदा ये है कि आप मैगजीन्स में हर एक चीज जो अलग अलग थी पूरे महीने में, वो पूरा एक जगह समेट कर अलग से स्ट्रक्चर करके आपके सामने पेश किया जाता है। तो मैगजीन का फायदा ये है, लेकिन उसका फायदा तभी मिलेगा अगर आप पूरे महीने अखबार पढ़ते हो, क्योंकि पूरे महीने आपका एक पूरा डाटाबेस क्लियर होता जा रहा है, आपका बेस बनता जा रहा है, आपका फाउंडेशन, आपकी जो मूल नींव है वो आपकी बनती जाएगी अखबार पढ़ने से। अखबार पढ़ने से बहुत बड़ी मेच्योरिटी आती है, आपके अंदर एक परिपक्वता फील होती है आपकी तैयारी के अंदर, आपके अंदर एक आत्मविश्वास बना रहता है। मैगजीन के अंदर एक प्रॉब्लम यह है कि जब आप मंथ के एंड में पढ़ोगे महीने के आखिर में पढ़ोगे तो वो आपको रटना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा। तो मैगजीन के फायदे भी हैं तो एक नुकसान भी है। तो इसलिए आपको ये सोच के अखबार को नहीं छोड़ना है कि सर मंथली के मंथ के महीने के एंड में तो मैगजीन आ ही जाती है तो हम क्यों अखबार पढ़ें, एक बार आएगा पढ़ डालेंगे, ऐसा नहीं, वो आपको याद नहीं होगा। अगर आप चाहें, ये ट्रायल एंड टेस्टेड मेथड है, मैं सारी बातें खुद के एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। मेरे जो दोस्त हैं जो ऑलरेडी सर्विस के अंदर सेलेक्टेड हो गए हैं, जो मेरे दूसरे दोस्त हैं, मेरा खुद का तजुर्बा है, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि मैगजीन को मंथली पढ़ने से बात नहीं बनेगी, आपको याद नहीं होगा और कोई मतलब आपके अंदर एक परिपक्वता, एक मैच्योरिटी, कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। तो इसलिए अखबार पढ़ते जाना है। पीआईबी तो बिल्कुल है ही। मैगजीन को पढ़ने का तरीका क्या हो, मैगजीन को इस तरह से पढ़ा जाता है कि जब आप मैगजीन पढ़ रहे हो, दो तीन महीने की मैगजीन आ रही है, पढ़ लिए, उसके बाद आप हर छह महीने में या फिर हर चार महीने में, मैं आपको बोलूंगा छह महीने ज्यादा बेटर रहेगा, छह महीने तक वो मैगजीन आ गई है, उस मैगजीन को लिया, खोला, आप क्योंकि आप उसको पढ़ चुके हो, तो अब उसको क्या करना है, आपको फाड़ना है। उस मैगजीन को आपको फाड़ना है। फाड़ना ऐसे नहीं है, उसको जब मैगजीन इस तरह से खुलती है तो बीच में से फाड़ना है। जैसे लेट्स से अगर ये मैगजीन है, देखिए अगर ये मैगजीन है, है ना, <clears throat> तो आपको इसको यहां से फाड़ना है, ये है, ये है, आपको यहां से फाड़ना। इससे क्या होगा, इसके अंदर जितने भी सब टॉपिक्स है, इकोनॉमिक्स हो गया, ज्योग्राफी हो गया, पॉलिटी हो गया, एथिक्स हो गया, आर्ट एंड कल्चर हो गया, हिस्ट्री हो गया, अलग अलग तरह कंपेयर, स्पोर्ट्स हो गया, ये अलग अलग तरह की न्यूज रहेगी। अगर आप इसको यूं फाड़ोगे तो उसमें क्या होगा, जितने भी स्पोर्ट्स के हैं वो छह महीने के स्पोर्ट्स आप एक साथ कर लो, समझे आप। मान लीजिए इस तरह की मैगजीन आपके पास छह महीने की इकट्ठी हो गई है, है ना, चलिए मान लीजिए तीन महीने की कर लेते हैं यहाँ पे। अगर आपने तीनों मैगजीन को यूं फाड़ लिया, यहां से फाड़ना आपको, यहां से, ऐसे मत फाड़ देना, यूं यहां से फाड़ना है, और सबको आपने क्या कर लिया, कंपार्टमेंटलाइज कर लिया। स्पोर्ट्स को अलग सेक्शन कर दिया है, छह महीने के स्पोर्ट्स एक जगह बन गए हैं, इकोनॉमिक्स एक जगह बन गई, पॉलिटिक्स जगह, ज्योग्राफी इस तरह से बन गई। अब आप क्या करेंगे, उनको करा लेंगे स्पाइरल बाइंडिंग। क्या करा लेंगे, स्पाइरल। स्पाइरल बाइंडिंग होती है, जैसे आपने देखा सरकारी दफ्तरों के अंदर फाइल्स होती है जिसपे स्पाइरल लगे हुए होते हैं साइड में, किसी के पास किसी भी दुकान पे जाओगे तो वो आपको पंच करके दे देगा, स्पाइरल बना के दे देगा उसकी, तो आपके पास एक पूरा इकट्ठा हो जाएगा आपके पास जो कंटेंट है। तो ये क्या करेगा, आपका जो CURRENT AFFAIRS है, कुछ कुछ चीज़ें जो आपके CURRENT AFFAIRS से मिस हो जाती हैं, जो आपको वहां आपने नहीं पढ़ी, उसके आप नोट्स नहीं बनाए, तो आपने मैगजीन्स को रेफर कर लिया, मैगजीन से आपकी वो मिक्स हो गई है और वो सारा कंटेंट अब एकदम फुल फ्लेजेड हो गया है। तो स्पोर्ट्स अलग बन गया है, एनवायरनमेंट अलग बन गया है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी अलग बन गया, डिफेंस अलग बन गया है, पॉलिटी अलग बन गया है, ज्योग्राफी अलग बन गया है, एथिक्स अलग बन गया, आर्ट एंड कल्चर अलग अलग बन गया है। तो इस तरह से जब आप उनको फाड़ेंगे तो एक पूरा बंडल अलग अलग से बन जाएगा। तो प्लीज इस तरह से आपको तैयारी करनी है मैगजीन के साथ। अब करंट आप न्यूज़पेपर में से आपको बनाने हैं नोट्स। नोट्स बनाने बहुत ज़रूरी हैं, नोट्स के बिना बात नहीं बनेगी। नोट्स बनाने बहुत ज़रूरी हैं। आप कोई भी अपना टॉपिक, कोई भी रजिस्टर लीजिए, मोटा रजिस्टर हो, और कोशिश कीजिए पतले पतले रजिस्टर सात आठ ले लीजिए। पतले पतले रजिस्टर आपने लिए सात आठ। देखिए उसमें से क्या करना है फिर आपको, उसमें से आपको करना है, आपको अलग अलग उस अखबार को आपको अलग अलग तरीके से आपको देखिए उसमें से उन अखबार में से आपको अलग अलग तरह कंपार्टमेंटलाइजेशन करना है। तो आपको क्या करना है, आपने तकरीबन आठ या फिर नौ आपने क्या ले लिया है, पतली पतली बुकलेट्स आती हैं मार्केट में आपको मिल जाएंगी, वो आपको लेनी है। और उनके अंदर उन सभी बुकलेट को आपको एक एक टॉपिक पे आपको छोड़ना है। जैसे एनवायरनमेंट हो गया, है ना, और डिफेंस हो गया, साइंस एंड टेक हो गया, पॉलिटी हो गया, geography, art and culture, sports, है ना, इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स। अब ये क्या हो गया, environment, defence, science and tech, polity, geography, art and culture, sports, environment, ये सभी आपने अलग अलग रजिस्टर बना दिए, उनके सबके अलग अलग आपके पास बुकलेट है, सबके पास आपके अलग अलग बुकलेट है। इन सब में से आपको बनाने हैं नोट्स। नोट्स बनाने बहुत ज़रूरी हैं। और जब मैं आपसे बात करता हूँ नोट्स बनाने की, ये चीज़ मैं पहले भी कई दफ़ा कह चुका हूँ आपको, नोट्स आपको पूरी पूरी कॉपी पेस्ट नहीं करना है कि वो जो पूरी लाइन यहाँ लिखी है वो पूरी की पूरी लाइन आपने कॉपी पेस्ट करके यहाँ पे लिख दी है, वो गलत काम नहीं करना है। आपको लिखना है बुलेट पॉइंट्स, बुलेट पॉइंट लिखना है, कीवर्ड्स लिखना है, जो मूल शब्द हैं सिर्फ उनके हिसाब से आपको पढ़ना है, ठीक है। तो इस तरह से आपको तैयारी करनी है, इस तरह से आपको नोट्स बनाना है, इस तरह से आपको नोट्स बनाना है। जब आप नोट्स बनाते हो तो अखबार में से, है ना, लेट से न्यूज़पेपर है, न्यूज़पेपर में से आपने बना दी नोट्स ब्लू इंक से, ठीक है। आज आपने न्यूज़पेपर लिया है, ब्लू इंक से लिख दिया उसको आपको, उसमें से आप उसमें आप ऐड कर दीजिए पीआईबी, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो आपने ऐड कर दिया, वो भी आप ब्लू इंक से ही ऐड कर लो, ठीक है। ये आपके बनते गए पूरे हफ्ते के, पूरे हफ्ते की न्यूज बन गए आपके। उसके बाद आपको पूरे हफ्ते भर के हिसाब से उसको रिवाइज करना है। महीने के आखिर में जब आप उसको मैगजीन से पढ़ते हो तो कुछ चीज़ें आपको अच्छी अच्छी मिलेगी मैगजीन के अंदर, कुछ अच्छी चीज़ें मिलेगी जो आपको, जो आपने अखबार में पढ़ी नहीं होगी, मिस कर दी होगी, क्योंकि कई बार संभव नहीं हो पाता हर चीज़ को पकड़ना, तो कई बार आपसे छूट गई। तो मैगजीन जब आप पढ़ते हो तो मैगजीन में कोई नई चीज़ें आएंगी, है ना, कोई नई चीज़ें आएंगी, उनको आपको ऐड करना है, ऐड करना है अपने नोट्स के अंदर, यहाँ पे ऐड करना है, और वो ऐड करना है आपको रेड इंक से, वो आपको रेड इंक से इधर ऐड करना है। तो अब क्या होगा, आपके पास न्यूज़पेपर के अपने खुद के नोट्स, अपने खुद के हाथ के बनाए हुए नोट्स हैं, पीआईबी के बनाए हुए नोट्स हैं, और जो अपने नई, जो अपने मैगजीन में नई इन्फॉर्मेशन मिली है उसको आपने ऐड कर दिया लाल इंक से। तो वो सब चीज़ें वहां पर आपके सामने आ गई है, अलग अलग कलर से आ गई है। इससे क्या होगा, आपका रिविजन अच्छा होगा, पहली बात। दूसरी बात, जब क्योंकि जब आप अपने खुद हाथों से लिखोगे तो आपको याद होने में बहुत अच्छा रहेगा, आपके प्रोसेस होने में बहुत अच्छा रहेगा। तो इस तरह से आपको लेके चलना है मैगजीन को। एक बार नोट्स बन गई, नोट्स तो अलग से बन गए, लेकिन इस मैगजीन नोट्स बनाने के बाद मैगजीन को फेंकना नहीं है, फेंकना नहीं है। नोट्स बन गए, ठीक है, अब छह महीने हो गए फाड़ के, जैसे मैंने आपको बताया कंपार्टमेंटलाइज करना है उसको, है ना, अच्छे अच्छे कैटेगरी से कैटेगरी में उसको छांटना है, अलग अलग उसको स्पाइरल बाइंडिंग करवा देनी है हर एक टॉपिक की, इस तरह से आपको लेके चलना है। तो ये तीन सोर्सेज हैं आपको, मैगजीन, पीआईबी और न्यूज़पेपर, इस तरह से आपको पढ़ना होगा। ये तीन सोर्स अगर आप कर लेते हो, मैगजीन, न्यूज़पेपर और पीआईबी, तो इसके बाहर जाने की आपको जरूरत नहीं है। आपने अपना क्षेत्र डिफाइन कर लिया है। अब इसके बाहर से अगर कोई सवाल आता है तो आप ये मान के चलिए कि 99.999% चांसेस है कि वो क्वेश्चन शायद टॉपर भी अटेम्प्ट नहीं कर पाएगा, टॉपर के बस की बात भी उसमें नहीं होगी। इसलिए आपको सिर्फ अपने दायरे को इसमें सीमित रखना है और कुछ भी नहीं पढ़ना है। अब आप बोलेंगे सर योजना, कुरुक्षेत्र, आरएसटीवी, लोकसभा टीवी, ये सब चीजें भी आती है, वहां से क्या करें? देखिए सभी इंपॉर्टेंट है, सब कुछ इंपॉर्टेंट है, लेकिन आप सब कुछ पढ़ नहीं सकते हो क्योंकि आपको बाकी चीजें भी पढ़नी है, पहली बात। दूसरी बात यह कि कुछ भी चीज गलत कुछ भी नहीं है, लेकिन उसको पढ़ने का हमारे पास समय होना चाहिए। हमारे पास समय नहीं है, हमको एग्जाम क्लियर करना है, हमको पीएचडी नहीं करनी है उसके ऊपर, हमको झंडे नहीं गाड़ने हैं, राइट, हमको पंचवर्षीय योजना नहीं चलाने का, हम सब पढ़ेंगे, ऐसा नहीं होता। उससे रायता फैल जाता है और आपको पता नहीं चलेगा। एकदम मिक्स्ड तैयारी नहीं करनी, आपको तीन सोर्स पकड़ना है, न्यूज़पेपर, पीआईबी और मैगजीन, दैट्स इट. इसके अलावा आपको कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है। बाकी जहां तक इंपॉर्टेंट की बात है, इंपॉर्टेंट तो सभी कुछ है, यूपीएससी कह लो या फिर आरपीएससी कह लो, इसमें कई दफा ये जरूरी होता है कि क्या पढ़ना है, इससे कहीं ज्यादा जरूरी होता है कि क्या क्या नहीं पढ़ना है, वो छंटनी करनी बहुत जरूरी है। तो आशा करता हूं आपको CURRENT AFFAIRS के तीन इंपॉर्टेंट सोर्स आपको समझ में आए होंगे। इन तीन से बाहर आपको नहीं जाना है। नोट्स बनाए इनका, वीकली रिवीजन करें, हफ्ते भर का रिवीजन करें, फिर मंथ के महीने के हिसाब से रिवीजन करें, मैगजीन को किस तरह से रखना है अपने पास वो मैं आपको बता चुका हूं, न्यूज़पेपर के नोट्स कैसे बनाने हैं वो मैं आपको बता चुका हूं। एक डिटेल वीडियो और मैं लेकर आ जाऊंगा, लेकिन हाँ मोटा मोटा यही है कि आपको इस तरह से कंपार्टमेंटलाइज करना है। सबको अलग अलग पतले पतले बुकलेट आती है वो बना लीजिए, पचास पचास सौ सौ पेज की बुकलेट आएगी वो बना लीजिए। तो इस तरह से आपको अलग अलग पूरा ऐड करते जाना, अलग अलग पेन पेन यूज कीजिए, ब्लू कर लिया, रेड कर लिया, ग्रीन कर लिया, ब्लैक कर लिया, अलग अलग पेन यूज करेंगे तो आपको और अच्छा समझ में आएगा, याद रहेगा कि रेड इंक में सिर्फ पीआईबी है, रेड इंक में सिर्फ मैगजीन है, तो आपको देखते ही पता लग जाएगा। चलिए आशा करता हूं आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा, या आपकी तैयारी में कहीं ना कहीं अगर इस मेरे पूरे लेक्चर का अगर कोई पाँच प्रतिशत भी इस्तेमाल कर लेते हो तो मेरा पर्पस पूरा हो जाता है। Thank you so much for your cooperation. This is Khushwant Singh signing off. जय हिंद।